नमस्कार, इस समय की एक बेहद बड़ी खबर आ रही है सामने। बीबीसी दफ्तर पर आईटी रेड को कांग्रेस ने बताया है अघोषित आपातकाल। पूरी खबर आगे जानेंगे, उससे पहले चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और वीडियो को लाइक करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। खबर बताते चलें, बीबीसी दफ्तर पर आईटी रेड को कांग्रेस ने बताया है अघोषित आपातकाल। कहा पहले डॉक्यूमेंट्री की बैन, अब बीबीसी पर पड़ा छापा। खबर बताते चलें, दिल्ली और मुंबई में बीबीसी दफ्तर पर इनकम टैक्स के छापे की खबर है। मिली जानकारी के मुताबिक कर्मचारियों के फोन जब्त कर लिए गए। फिलहाल इनकम टैक्स की टीम यहां पर सर्च ऑपरेशन करने पहुंची। बीबीसी ने अपने कर्मचारियों को ऑफिस आने से मना कर दिया और वहीं दफ्तर में किसी के भी आने जाने पर पूरी तरह से रोक लगा दी टीम ने। पूरे मामले पर कांग्रेस के नेता जयराम रमेश ने कहा है कि बीबीसी ऑफिस में आईटी रेड पर केंद्र सरकार पर हमला करते हुए उन्होंने कहा है कि यहां हम अडानी मसले पर जेपीसी की मांग कर रहे हैं और सरकार बीबीसी के पीछे पड़ी हुई है। विनाश काले विपरीत बुद्धि, ये यहां पर देख सकते हैं मोदी सरकार पूरी तरह से डरी हुई नजर आ रही है। गुजरात दंगों को लेकर के डॉक्यूमेंट्री के माध्यम से बीबीसी ने सच दिखाया और उसकी इसको यहाँ पर कीमत चुकानी पड़ रही है। वीडियो पर आप लोगों की क्या कुछ राय है कमेंट बॉक्स में बताइएगा। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। आप सभी का धन्यवाद।